नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है King Fish Curry. तो ये करी बनाने के लिए आप कोई भी फ़िश यूज़ कर सकते हो, सुरमई ले सकते हो, मैकरल ले सकते हो, या आप वंजरम फ़िश का भी यूज़ कर सकते हो इसको बनाने के लिए। तो ये देखो, यहाँ पे बहुत ही टेम्पटिंग ऐसी करी बन के तैयार है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे फ़िश ले ली है, उसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है दोनों साइड से। अब हम इसके लिए मसाला बना लेंगे। तो मसाला बनाने के लिए एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो मसाले हैं वो जल जाएंगे। फिर उसमें हम डालेंगे कोरिएंडर सीड 1 चम्मच, लाल मिर्च डालेंगे सूखी वाली, और जीरा डालेंगे 1 चम्मच। ये लाल मिर्च जो है वो कलर वाली है। और आधा छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर। इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और उसकी हम थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। पीसने के बाद हम इसमें डालेंगे इमली का घोल और अब हम इसको एक बार और पीस लेंगे। इसके अच्छे से पेस्ट बना लेना है। इस तरह का पेस्ट मैंने यहाँ पे बना लिया है। तो अब हम एक कढ़ाई में तेल डाल देंगे। 2 से 3 चम्मच तेल पर यहाँ पे मैंने डाला है। उसमें मैंने डाल दिया है ऑनियन। यहाँ पे मैंने 2 बड़े साइज़ के ऑनियन लिए थे और इसको अच्छे से बारीक पीस लिया है। आप चाहे तो इसको एकदम फाइनली चॉप कर सकते हो और फिर भी डाल सकते हो। ऑनियन को जो है हमें अच्छे से पकाना है। इसको 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। ऑनियन पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन की पेस्ट 1 चम्मच और उसको भी अच्छे से 2 से 3 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे मसाला जो हमने तैयार किया था, वो मैंने यहाँ पे पूरा मसाला ऐड किया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और 3 से 4 मिनट के लिए मसाला और जो ऑनियन है वो अच्छे से पकने देंगे, ताकि जो मसाले से है वो तेल थोड़ा सेपरेट हो जाए। इस तरह से हमें मसाला जो है 3 से 4 मिनट के लिए पका लेना है। अब हम इसमें डालेंगे 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप आपके अकॉर्डिंग डाल सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। आधी छोटी चम्मच कोरिएंडर पाउडर और इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, ताकि जो मसाले हैं वो जले ना। देखो, मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिला लेना है। हम इसमें और थोड़ा पानी ऐड करेंगे ताकि ये थोड़ी पतली हो जाए और अच्छे से इसको मिला लेंगे।
और अब हम इसको ढक के 5 से 6 मिनट के लिए पका लेंगे। 5 से 6 मिनट के पकने के बाद ये अच्छे से ऑयल जो है वो सेपरेट होता है। हम इसमें डाल देंगे नमक और इसको 5 से 6 मिनट के लिए अब पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके ऊपर हम ढक्कन रख देंगे। ये देखो 5 से 7 मिनट के बाद ये जो ग्रेवी है वो एकदम पक के तैयार है। ऑयल जो है वो सेपरेट हो गया है, कलर भी बहुत अच्छा आया है, कलर एकदम चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे फ़िश के पीसेस। एक एक करके हम पूरा पीस यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ को फ़िश एक के ऊपर एक नहीं डालना है, ऐसा स्प्रेड करके डालना है अलग अलग। और इसको हम 5 से 7 मिनट के लिए और एक बार पकने के लिए रख देंगे। फ़िश जो है वो जल्दी पक के तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको पकने को। ये देखो 7 मिनट के बाद ये फ़िश जो है वो एकदम पक के तैयार है। एक बात का ध्यान रखना है फ़िश पकाते वक्त कि उसको ज़्यादा हिलाना नहीं है, नहीं तो वो टूट सकती है, वो बहुत ही नाजुक रहता है। तो यहाँ पे हमारी FISH CURRY जो है वो बनके एकदम रेडी है। इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो आप इसको रोटी या राइस के साथ खा सकते हो, एकदम स्वादिष्ट ऐसी लगती है और फ़िश भी एकदम अच्छे से पक के तैयार हो जाती है। झटपट बनने वाली रेसिपी है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करो। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। So thanks for watching my recipe.